नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel HPGK with Vicky में। I hope सब बढ़िया होंगे और अपनी तैयारी को अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम इस वीडियो में हिमाचल प्रदेश जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। ये जो प्रश्न होंगे ये आपकी आगामी परीक्षा जैसे HP police, NT, allied, HS सभी एग्जाम में ये प्रश्न हेल्पफुल साबित होंगे। तो बिना देरी के साथ हम शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन के कहते हैं दोस्तों आपके पास की हिमाचल प्रदेश के किस जिले की सीमा पंजाब के रोपड़ जिले से लगती है? Option A Bilaspur, option B Chamba, option C Kangra या ऑप्शन डी सिरमौर। जो आपका हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले की सीमा पंजाब के रोपड़ जिले से लगती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option A Bilaspur. Next question है दोस्तों आपके पास की गौरी देवी का टिब्बा हिमाचल के किस जिले में स्थित है? Option A Kullu, option B Kangra, option C Chamba या ऑप्शन डी मंडी। जो आपका गौरी देवी का टिब्बा चोटी जो है वो हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Chamba. Next question है दोस्तों कि हाथीधार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option A Mandi, option B Shimla, option C Sirmaur या ऑप्शन डी चंबा। जो आपका हाथीधार जो है वो हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option D Chamba. Next question है आपके पास कि कौन सा पर्वतीय दर्रा स्पीति को लद्दाख से जोड़ता है? Option A Kunzum, option B Kangra, option C Hamta या ऑप्शन डी नन ऑफ the. जो आपका कुंजुम पर्वतीय दर्रा जो है वो लद्दाख को स्पीति के साथ जोड़ता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन है कुंजुम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से किस जगह सबसे कम वर्षा होती है? Option A Kangra, option B Kaza, option C Dharamshala या ऑप्शन डी चंबा। जो आपका काजा जो है यहाँ पर सबसे कम वर्षा होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Kaza. Next question है दोस्तों कि इसमें क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है कि रूपी भावा वन्यजीव अभ्यारण्य हिमाचल के किस जिले में स्थित है? जो आपका रूपी भावा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Kinnaur. Next question है दोस्तों कि शिकारी देवी वन्यजीव प्राणी शरण स्थल हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के किस कस्बे में स्थित है? Option A Jogindernagar, option B Sarkaghat, option C Sundernagar या ऑप्शन डी नन ऑफ दी. जो आपका शिकारी देवी वन्यजीव प्राणी शरण स्थल हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के सुंदरनगर कस्बे में स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Sundernagar. Next question है दोस्तों कि जखनी देवी मंदिर कांगड़ा जिले में किस स्थान पर स्थित है? Option A Kupri, option B Sarmala, option B both A and B या ऑप्शन डी नन ऑफ दी. जो आपका जखनी देवी मंदिर कांगड़ा जिले के शर्मला में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Sharmila. Next question है दोस्तों आपके पास कि तीज का त्यौहार किस जिले में मनाया जाता है? Option A Kinnaur, option B Hamirpur, option C Bilaspur या ऑप्शन डी सिरमौर। जो आपका तीज का त्यौहार जो है वो हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option D Sirmaur. Next question है आपके पास कि डुंगरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? Option A Kangra, option B Kullu, option C Shimla या ऑप्शन डी मंडी। जो आपका डुंगरी मेला जो है वो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Kullu. Next question है आपके पास की कोकण के आदि ब्रह्मा मंदिर की की शिल्प शैली क्या है? ऑप्शन है पगोड़ा, ऑप्शन बी डलवा छत, ऑप्शन सी पिरामिड या ऑप्शन डी शिखर शैली। जो आपका कोकण के आदि ब्रह्मा मंदिर की शिल्प शैली जो है वो आपकी ऑप्शन ए पगोड़ा शैली की है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए पगोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक विधानसभा सीटें हैं? Option A Mandi, option B Shimla, option C Kangra या ऑप्शन डी ऊना। जो आपका हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में सर्वाधिक विधानसभा सीटें हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Kangra. Next question है दोस्तों आपके पास की चमेरा जल विद्युत परियोजना चंबा जिले में स्थित है। ये परियोजना कितने मेगावाट की परियोजना है? ऑप्शन है सौ मेगावाट, ऑप्शन बी दो सौ मेगावाट, ऑप्शन सी तीन सौ मेगावाट या ऑप्शन डी चार सौ मेगावाट। जो आपकी चमेरा जल विद्युत परियोजना चंबा जिले में स्थित है, ये परियोजना आपकी 300 मेगावाट की परियोजना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी 300 मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों की बेरसिउल जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? Option A Kullu, option B Chamba, option C Sirmaur या ऑप्शन डी मंडी। जो आपका बेरसिउल जल विद्युत परियोजना जो है ये आपकी चंबा जिले में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Chamba. Next question है दोस्तों की 1804 में जब गोरखाओं ने कांगड़ा पर आक्रमण किया था तो उस समय जसवां का राजा कौन था? Option A Bhimpal, option B Umaid Pal, option C Shripal या ऑप्शन डी जयचंद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option B Umaid Pal. Next question है दोस्तों कि किस दर्रे को शिवला के नाम से जाना जाता है? Option A Zanskar, option B Baralacha दर्रा, ऑप्शन बी रोहतांग या ऑप्शन डी जलोड़ी। जो आपका जांस्कर दर्रे को शिवला के नाम से जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी ऑप्शन है जांस्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों की जलेड़ा पुल हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option A Mandi, option B Shimla, option C Chamba या ऑप्शन डी ऊना। जो आपका जलेड़ा पुल जो है वो हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option D Una. Next question है दोस्तों की मंडी मंडी शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? जो मंडी शहर जो है वो आपकी ब्यास नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास option C Beas. Next question है दोस्तों आपके पास कि हिमाचल प्रदेश के राज्यसभा के कितने सदस्य चुने जाते हैं? ये आपके तीन चुने जाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वे कौन से ठंडे पानी का चश्मा है जिसे कैप्टन ए कोलमैन ने खोजा था? Option A Copra, option B Rahla झरना, ऑप्शन सी लुनानी या ऑप्शन डी खीरगंगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी लुनानी। वीडियो के अंत में यही कहूँगा कि अगर ये वीडियो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू. जय हिंद, जय हिमाचल।